अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आमिना अली कमाल है।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आयशा फ़ज़लुर रहमान है और DigiSkills ट्रेनिंग प्रोग्राम के CreativeWriting कोर्स में मैं और आमिना आपकी इंस्ट्रक्टर्स होंगी।
मैं थोड़ा सा अपने बारे में आपको बता दूं इससे पहले कि आप कोर्स हम शुरू करें और उसकी बातें करें। मेरा जो ताल्लुक़ है वो डेवलपमेंट सेक्टर, पब्लिक सेक्टर और कॉर्पोरेट सेक्टर से है, यानी कि कोई 25 साल से ऊपर का मेरा वर्क एक्सपीरियंस है। और जो चीज़ इन सारे जो मैंने काम किए हैं, चाहे वो गवर्नमेंट के साथ हो, यूनाइटेड नेशंस के साथ हो, वर्ल्ड बैंक के साथ हो, या जो कॉर्पोरेट इदारे हैं उनके साथ हो, एक जो चीज़ कंसिस्टेंट रही है वो राइटिंग रही है। तो जहाँ पर भी मैंने काम किया वहाँ राइटिंग जो है वो बहुत ज़रूरी रही है। तो I have a whole many many years of experience in writing.
Uh, मेरा background as a school teacher है। मैं कुछ अरसे तालीम के शोबे से इस तरह मुंसलिक रही हूँ कि मैं क्लासरूम में थी। उसके बाद मैंने डेवलपमेंट सेक्टर ज्वाइन किया जिसमें टीचर्स ट्रेनिंग्स, टीचर्स के लिए तदरीसी मवाद तैयार करना, ये सारे काम मैंने किए हैं।
अब हम अगर बात करें कि मुझे लिखने का शौक़ क्यों हुआ, तो या लिख लिखना मेरा शौक़ क्यों है, why creative writing where I am concerned. जब आप बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं और किताबें पढ़ते हैं तो इंस्पिरेशन मिलती है कि लिखना चाहिए। और फिर आम फहम ज़िंदगी में भी मैंने देखा है कि लिखना जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता चला जाता है। आप काम करते हैं तो आपको लिखना पड़ता है, आप घर में बैठते हैं तो ग्रोसरी लिस्ट लिखनी पड़ती है। लिखने का काम जो है वो ख़त्म ही नहीं होता। तो आहिस्ता आहिस्ता जब लिख लिखने की बारी आई तो मज़ा आने लगा। लफ्ज़ को लफ्ज़ के साथ जोड़ के जो एक जिद्दत आती है, क्रिएटिविटी बनती है, उसमें मज़ा आने लगा। तो बहुत आ, मैंने जो है मुख्तलिफ़ चीज़ें लिखी हैं। काम के लिए चूँकि यूएन के साथ वाबस्ता थी तो बहुत सारी राइटिंग उसमें इन्वॉल्व थी, रिपोर्ट्स भी थी। CreativeWriting में आप जो सारा मीडिया से रिलेटेड काम होता है वो सारा काम किया है, प्रपोजल्स होते हैं, रिसर्च पेपर्स होते हैं। उसके अलावा मेरी अपनी काफ़ी पब्लिकेशंस हैं, उस उसके लिए बहुत लिखा और जो अखबारात हैं उनके लिए बहुत लिखा। तो लिखना जो है वो काम के साथ भी एसोसिएटेड था। फिर आहिस्ता आहिस्ता इसका शौक़ भी होना शुरू हुआ। तो हाल ही में कुछ पब्लिकेशंस मेरी और CreativeWriting की निकली हैं जो कि online जो पब्लिशर्स होते हैं वो अब they are looking at publishing those as well.
This may sound a little clichéd, लेकिन मुझे लिखने का बचपन से शौक़ था। मैं बारह साल की थी जब मेरी नज़म पहली बार अखबार में शाये हुई थी और वो अखबार अब नहीं एग्जिस्ट करता, उसका नाम था मुस्लिम। उसके बाद मैंने एक्सप्रेस ट्रिब्यून के लिए आर्टिकल्स लिखे और इसके अलावा डॉन और पल्स ग्लोबल में भी मेरा लिखा हुआ शाये हुआ है। कुछ मेरे ब्लॉग्स जो हैं वो अर्थन फाउंडेशन वाले एक इंडियन एन जी ओ उनके लिए मैंने लिखे हैं। तो लिखने का मुझे शौक़ है क्योंकि मैं थोड़ी सी इंट्रोवर्ट थी तो मेरे वालिद भी लिखने का शौक़ रखते थे। उन्होंने मुझे पुराने ज़माने के उस वाले टाइपराइटर पे जो जिस पे ज़ोर ज़ोर से टाइप करना पड़ता है उसके ऊपर टाइपिंग सिखाई थी, इसी जहन से कि मैं बड़े होकर राइटर बनूँगी। मैंने टीचिंग को भी रखा लेकिन ये कि साथ साथ मेरा लिखने का भी इंटरेस्ट था, इसीलिए मैं courses डेवलप करती थी और बच्चों को पढ़ाने के लिए कंटेंट मैं ख़ुद तैयार करती थी और उसके बाद टीचर्स की ट्रेनिंग के लिए भी कंटेंट तैयार करने में मुझे उतना ही मज़ा आता।
आयशा, जब हम लिखने की बात करते हैं तो हम दोनों को मेरे ख़्याल में एक्सपीरियंस भी है, शौक़ भी है, कुछ काम भी रहा है इसमें।
जी। हम्म।
तो CreativeWriting जो एक हमें लगता है कि क्यों ज़रूरी है आजकल के ज़माने में या हमारे लिए काम में क्यों ज़रूरी था, तो आई थिंक कि विदाउट सेइंग लिखना मेरे ख़्याल में अब तो इतना नॉर्म हो गया है और CreativeWriting जो है वो नॉर्मल राइटिंग या और चीज़ों से इसलिए मुख्तलिफ होती जा रही है क्योंकि जैसे जैसे हम प्रोग्रेस कर रहे हैं वहाँ एंटरटेनमेंट वैल्यू समहाउ राइटिंग में ज़रूरी होती जा रही है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
What do you feel about that?
देखिए, राइटिंग में ये है कि जैसे किसी और चीज़ में फ़ैशन करना है, आपने कपड़े सेलेक्ट करने हैं या कुछ, उसमें बड़ी स्कोप है, उसमें बड़ी रेंज है जो आप अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हैं। जैसे आपने कहा फ़नी राइटिंग हो सकती है, सीरियस राइटिंग हो सकती है, कोई बहुत फिलोसॉफिकल टॉपिक के ऊपर आप लिख सकते हैं। तो इसलिए आई थिंक उसमें इंटरेस्टिंग ये है कि हर शख्स अपने आप को एक्सप्रेस कर सकता है और अपने इंटरेस्ट की चीज़ में जो है वो अपनी जगह बना सकता है, क्योंकि उसमें हर किस्म की राइटिंग मौजूद है। जैसे फ़नी हो गई या सीरियस हो गई या कोई टेक्निकल हो गई, किसी मेडिकल के शोबे से रिलेटेड या इंजीनियरिंग से। I think that's what's exciting about writing.
आपने कहा कि आपको ना बचपन से शौक था राइटिंग का, मेरे ख्याल में मेरा बचपन से नहीं था, बड़े डांट के मार के जो है ना मेरी राइटिंग स्किल्स मुझे दी गई थी।
हाँ।
बट बट एक चीज़ जो हमें आ, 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 बड़े होते हुए जो मुझे हमेशा कही ना, कॉइन योर ओन फ्रेजेस, मतलब जो चीज़ें बनी हुई हैं उनमें जिद्दत लाओ, उसमें क्रिएटिविटी लाओ।
हम्म। हाँ, बिल्कुल।
तो अगर हम बहुत सारे अल्फाज को क्रिएटिवली इस्तेमाल करें, जिसको हम कहते हैं कि जक्स्टपोजिंग द वर्ड्स टुगेदर, यानी कि एक लफ्ज़ को दूसरे लफ्ज़ के साथ जब हम क्रिएटिवली इकट्ठा लगाते हैं तो उसमें बड़ा मज़ा आता है। वो जो एक पूरा creative प्रोसेस होता है वो एक बड़े मज़े का होता है कि आपने एक लफ्ज़ लिया जिसका शायद कोई और माने भी हो सकता है और भी उसकी कोई एक एसेंस जो है उसका बदल जाता है कि आप उसको किस कॉन्टेक्स्ट या किस सिचुएशन में इस्तेमाल करते हैं। मगर मैं जो हूँ इस लफ्ज़ को अगर इस तरह इस्तेमाल करूँ तो शायद इसका माने, इसका जो पूरा वो एक
हम्म।
एसेंस होता है वो बदल जाए, तो उसमें भी एक creative मज़ा आता है। Have you had that experience?
बिल्कुल ऐसे ही है। CreativeWriting देखें, उसमें मज़ा पढ़ने वाले को भी तभी आएगा और लिखने वाले को भी, जब आप उसमें कुछ नया कर रहे हैं और आप अपनी ट्रू ऑथेंटिसिटी को आप एक्सप्रेस कर रहे हैं। जब मैं स्कूल कॉलेज में थी तो मैं, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि मैं ज़रा इंट्रोवर्टेड थी, तो मुझे स्टेज पे जाने से इन सब चीज़ों से ज़रा खौफ आता था, तो लिखना और अपने आप को लिखने से एक्सप्रेस करके that was a way for me to get appreciation from people and get acknowledged and communicate. और मैं इस तरह से मैं अपनी टीचर्स की, अपने फ्रेंड्स की तवज्जो हासिल करती थी, तो मेरे लिए उसमें ये मज़ा था।
आई थिंक हम दोनों को अब जो ये कोर्स हम आगे करने जा रहे हैं उसमें आ, बात उसके बारे में भी बात करते हुए मज़ा आएगा and we hope that you are able to learn little from us as well.